नमस्कार विद्यार्थियों, मैं आपके लिए लेकर आया हूं एग्रोनॉमी की एक और नई क्लास, जिसमें हम चर्चा करेंगे आज पोषक तत्वों के बारे में, प्लांट न्यूट्रिएंट के बारे में। जो विद्यार्थी JET CUET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण क्या होने वाली है, क्लास होने वाली है साथियों, जिसके अंदर हम इस पोषक तत्व के पूरे टॉपिक को अपन कवर करेंगे और बेसिक से एडवांस की ओर चलेंगे, जिसमें आप सीखोगे कि इसमें प्रश्न किस प्रकार आते हैं। तो जो विद्यार्थी ट्वेल्थ या फिर JET या फिर CUET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्लास बहुत ही रामबाण होने वाली है। आज अपन कंप्लीट इस टॉपिक को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और रोजाना ठीक इसी समय में क्या लेकर आऊँगा, आपके लिए नई क्लास लेकर आऊँगा साथियों। तो इस समय आप क्लास देखना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। बात करते हैं पोषक तत्वों के बारे में। सर पोषक तत्व क्या होते हैं और इनका अपने पौधों के जो लाइफ होती है, पौधों का जो जीवन काल होता है, उसमें क्या महत्व होता है, उनके बारे में चर्चा करेंगे। किसी भी चीज को शुरू करने से पहले उसको जानना जरूरी होता है और उसकी इम्पोर्टेंस या फिर उसकी जो महत्वपूर्ण चीजें हैं कि इनका क्या काम है वो जानना जरूरी होता है। उसको जब जान लेते हैं तो अपने मन में प्रश्न उठते हैं और वही प्रश्न उठेंगे जो आपके क्या आएंगे क्वेश्चन में, एग्जाम में आने वाले हैं। समझ रहे हो ना मेरी बातों को? तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस क्लास को, और बहुत अच्छा सेगमेंट होने वाला है, अंत तक को क्लास में देखना है ताकि आपको पता चले कि इस टॉपिक में अपन को किस किस चीज़ों में क्या क्या चीज़ें पढ़नी होती है। तो देखो विद्यार्थियों, बात करते हैं प्लांट न्यूट्रिएंट की, पोषक तत्वों की बात करते हैं कि पोषक तत्व होते क्या हैं। आप जैसे अपनी बॉडी के अंदर देखते हो कि आपकी हड्डियां हैं जो कैल्शियम की बनी है, है ना, और फॉस्फोरस की बनी है, तो वो क्या है, एक मिनरल है। और अगर मैं बात करूं अपने बॉडी के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो मिनरल से चलती हैं, है ना। अपने जो बॉडी का टेम्परेचर है वो सोडियम से क्या होता है, कम और ज़्यादा होता है। जैसे कि देखो अगर अपन बात करते हैं ब्लड प्रेशर की, है ना, रक्त का जो आपका क्या होता है, परिसंचरण होता है, उसके अंदर सोडियम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है साथियों। कैसे निभाता है आपको पता है कि जब भी अपन नमक ज़्यादा खाते हैं तो अपना ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, नमक को कम करते हैं तो ब्लड प्रेशर मेंटेन हो जाता है, है ना। तो इसीलिए कहते हैं ना कि नमक कम खाना चाहिए। तो उसमें जो आपके क्या है, देखो दो पोषक तत्व आते हैं, सोडियम और क्लोरीन, NaCl होता है ना नमक। तो इसी प्रकार क्या होते हैं, कुछ ऐसे मिनरल्स होते हैं जो पौधे के क्या करते हैं, जीवन को क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं, उसके अंदर होने वाली जो क्रियाएं हैं उनको क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं। तो सर मुझे बताओ इसकी परिभाषा क्या होगी? तो चलिए देखते हैं परिभाषा के पोषक तत्व किसे कहते हैं, जिसे अपन नाम से जानते हैं प्लांट न्यूट्रिएंट।
किसके नाम से जानते हैं साथियों? प्लांट न्यूट्रिएंट के नाम से जानते हैं। अब ये होते क्या हैं? ये होते क्या हैं? खनिज होते हैं। क्या होते हैं? खनिज होते हैं। सीख लेना, यहीं पर समझ में आएगा क्या होते हैं, मिनरल्स होते हैं। क्या होते हैं साथियों? मिनरल्स होते हैं। तो ऐसे खनिज या ऐसे मिनरल्स जो कि क्या कर रहे हैं, पौधों की उपापचय क्रियाओं को, पौधों की उपापचय क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं या फिर उनमें भाग लेते हैं, क्रियाओं में भाग लेते हैं, उन्हें अपन क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। और इनके बिना पौधा अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर पाता। सिंपल सी डेफिनेशन है, ऐसे खनिज, ऐसे मिनरल्स जो क्या करेंगे, पौधों की उपापचयी क्रियाओं में क्या लेंगे, भाग लेंगे, या फिर उनकी ऐसे minerals, those minerals which are responsible for plant की जो क्या होती है उपापचयी क्रिया, metabolic activities, plants metabolic activities, उन्हें अपन क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं साथियों। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन है। उपापचयी क्रियाएं कौन सी होती है? जैसे कि देखो, पौधा क्या करता है, श्वसन क्रिया करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है। क्या करता है? प्रकाश संश्लेषण, श्वसन मतलब रेस्पिरेशन, प्रकाश संश्लेषण मतलब फोटोसिंथेसिस करता है, है ना, और वाष्पीकरण करता है, ट्रांसपीरेशन करता है। ये सारी की सारी क्या है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है, उपापचयी क्रियाएं हैं साथियों। तो इसके अंदर जो पोषक तत्व भाग ले रहे हैं, जो खनिज भाग ले रहे हैं, जो मिनरल्स इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो क्या होंगे साथियों, इसके अंदर आपके किस कैटेगरी के अंदर आएंगे सर, पोषक तत्व के कैटेगरी में आएंगे। ठीक है साथियों। और अगर अपन बात करेंगे सर पोषक तत्व मान लेते हैं कि ऐसे मिनरल्स होते हैं, ये सब कुछ करते हैं, लेकिन अपने अर्थ पर 108, 108 एलिमेंट्स हैं, है ना। आपने पीरियोडिक टेबल पढ़ी है, बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ी होगी साथियों कि उसके अंदर 108 पोषक तत्व होते हैं, लेकिन उनमें से सारे के सारे थोड़ी काम आते हैं, ऐसा नहीं है। तो उसको पर्टिकुलर कैटेगराइज करा हुआ है, उसको क्या करा हुआ है, श्रेणीबद्ध करा हुआ है कि यही पोषक तत्व क्या काम आएंगे, पौधे के उपापचयी क्रियाओं में काम आएंगे, यही पौधे को क्या करेंगे, जीवन चक्र को चलाएंगे, लाइफ साइकिल को क्या करेंगे, इसको प्रोसेस करेंगे। तो उनको अपन को क्या करना पड़ेगा, कैटेगराइज करना पड़ेगा। तो अपन एक चीज सीखते हैं कि अपन जब भी इस टॉपिक को पढ़ते हैं तो अपने दिमाग में एक नाम या नंबर याद आता है, सर सत्रह। क्या आता है, सत्रह। तो पौधे के लिए जो आवश्यक पोषक तत्व हैं उनकी संख्या कितनी है, सत्रह है। असेंशियल एलिमेंट कितने हैं साथियों, सत्रह हैं, सेवनटीन है। तो सर इनको सेवनटीन को डिफाइन कैसे करेंगे कि यही क्यों काम आ रहे हैं या फिर इनके अलावा दूसरे काम क्यों नहीं आते? तो इसके लिए अपन को कुछ अपन को क्राइटेरिया बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? क्राइटेरिया बनाना पड़ेगा। कुछ ऐसी चीजें अपन को देखनी पड़ेगी, रिसर्च करनी पड़ेगी, तब अपन जान पाएंगे कि यही सत्रह काम आ रहे हैं, दूसरे वाले बाकी जो बचे हुए हैं वो काम नहीं आ रहे। तो इनके लिए क्या करा है अपन ने, आगे स्टडी करी। स्टडी करने वाले वैज्ञानिक थे आर्नोन और स्टाउट। तो चलिए देखते हैं स्लाइड पर, और स्लाइड पर बात करते हैं, चर्चा करते हैं इस टॉपिक के बारे में, है ना। तो बहुत ही मजेदार टॉपिक है, बहुत इजी है, लेकिन इससे हंड्रेड परसेंट एक या दो क्या आते हैं आपके क्वेश्चन आते हैं। तो इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना, आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैं दूंगा। तो देखो बात करते हैं आवश्यक पोषक तत्वों के बारे में। तो पौधों को अपने जीवन चक्र पूर्ण करने के लिए कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। 17 elements are required for plant to complete their life cycle. और ये सत्रह ही क्यों है, तो इसके बारे में वैज्ञानिकों ने बताया। अपन तो देखो रिसर्च अब करने से रहे, लेकिन कुछ ऐसे वैज्ञानिक थे जो इनके ऊपर रिसर्च कर रहे थे, उनका नाम है आर्नन एंड स्टाउट। क्या नाम है? आर्नन एंड स्टाउट है, ठीक है। इन्होंने क्या करा, इस पर रिसर्च करा और रिसर्च करने के बाद में इनको क्या पता चला कि ये सत्रह ही हैं, इनसे ज्यादा इसके अंदर कुछ नहीं है। तो देखो बात करते हैं साथियों इसके अंदर कि दो वैज्ञानिक हैं आर्नन स्टाउट। क्या नाम है इनका? आर्नन और स्टाउट। इन्होंने नाइनटीन थर्टी नाइन में, उन्नीस सौ उनचालीस में क्या करा, एक रिसर्च करा और रिसर्च करके इन्होंने बताया कि इस तरीके के ये पोषक तत्व हैं और इन ये क्या करते हैं, ये ये काम करते हैं। क्या होता है समझना कि आर्नन और स्टाउट दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में क्या करा, रिसर्च करा और रिसर्च कर कर लोगों को समझाया कि ये जो सत्रह पोषक तत्व हैं या फिर जो भी पोषक तत्व हैं वो अगर ये ये काम करते हैं, ये अगर ये फंक्शन करते हैं, तब तो इन्हें क्या करेंगे, पोषक तत्वों की कैटेगरी में डालेंगे। अगर इन बातों को ये फॉलो नहीं करते तो इनको नहीं डालेंगे। तो अब देखो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, आपके थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा, लेकिन उस टाइम पर क्या हुआ था, लोगों को बिल्कुल ये बात समझ में नहीं आई थी कि ये खुद से मन से ही कुछ बना रहे हैं और ये मन से बनाकर क्या कर रहे हैं, इन्होंने ये कुछ करा है तो अपन को समझना नहीं है। इसलिए क्या करा कि इन्होंने क्या करा, एक कसौटी दे दी, अनिवार्यता की कसौटी का निर्माण करा था उन्नीस सौ उनचालीस में कि इस कसौटी को जो पार कर जाएगा, देखो जो विद्यार्थी ट्वेल्थ में है या फिर ट्वेल्थ पास आउट है, अब इनको क्या करना है, बीएससी एग्रीकल्चर करनी है। अगर बीएससी एग्रीकल्चर करनी है साथियों तो आपको देखो एक कसौटी है, एक आपको एग्जाम देना पड़ रहा है, कौन सा, जेट का, कौन सा देना पड़ रहा है, जेट और CUET का एग्जाम देना पड़ रहा है। इसके बाद जब आप इस एग्जाम को क्लियर करते हो तो एग्जाम को क्लियर करने के बाद आपको किसका मौका मिलेगा, बीएससी एग्रीकल्चर का मौका मिलेगा। तो एक आठ में से ये सत्रह पोषक तत्व इधर आए तो इन्होंने क्या करा है, एक एग्जाम पास करा है, इनके भी इन्होंने क्या करा है, एक कसौटी दी है, है ना, जिसे अपन इंग्लिश में क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी कहते हैं और हिंदी में क्या कहते हैं, अनिवार्यता का सिद्धांत कहते हैं या फिर कसौटी कहते हैं, जो किसने दी थी, आर्नोल्ड स्टाउट ने दी थी। और कब दी थी, उन्नीस सौ उनचालीस में दी थी। लेकिन उस समय वो जो कसौटी दी थी वो समझ में उन लोगों को नहीं आई थी, जो भी रिसर्चर थे और भी उनको ये चीजें क्या हुई थी, समझ में नहीं आई थी साथियों। तो क्या हुआ, आर्नल्ड भाई साहब ने क्या कर लिया, इसको ले लिया सीरियसली, और स्टाउट भाई साहब ने क्या कर दिया, गिव अप कर दिया। क्या कर दिया, गिव अप कर दिया। ये तो गलत बात है, किसी भी चीज को करते समय अगर आप गिव अप कर देते हो, है ना, क्या कर देते हो, गिव अप कर देते हो, या फिर उस चीज को छोड़ देते हो, या साहब ये मुझसे नहीं होगा, है ना। जैसे कई बच्चे होते हैं जो एग्रीकल्चर को इजी मानते हैं, बायो फिर भी कर लेते हैं, लेकिन क्या होती है, केमिस्ट्री को क्या करते हैं, गिव अप कर देते हैं, साहब केमिस्ट्री मेरे समझ में नहीं आ रही। अगर जो विद्यार्थी केमिस्ट्री को गिव अप कर देता है तो उसका आगे सिलेक्शन नहीं होता। तो हर चीज को अपन को क्या करना है, कंटिन्यू करना है और मेहनत करनी है। क्या करनी है साथियों, मेहनत करनी है। और इसी बात पर दो लाइन याद आती है कि जो रातों को कोशिशों में गंवा देते हैं, जो रातों को कोशिशों में गंवा देते हैं, उन्हीं के क्या होते हैं, भविष्य उज्जवल होते हैं। साथियों ये चीज हमेशा याद रखना कि जो अपने रातें हैं, है ना, अपन को व्हाट्सएप चैटिंग, इंस्टाग्राम चैटिंग और इन सब चीजों में खराब नहीं करनी है। अपन को क्या करना है, किताबों से दोस्ती कर कर उनके साथ मेहनत करनी है। और जो ही विद्यार्थी सक्सेस होगा जो क्या कर रहा है साथियों, मेहनत कर रहा है। तो आर्नल्ड ने क्या करा, इसको सीरियस ले लिया और स्टाउट ने क्या कर दिया, गिव अप कर दिया कि साहब ये तो लोगों को समझ में नहीं आ रही, मैं इतना सिंपल वे में बता रहा हूँ लोगों को फिर भी समझ में नहीं आ रही। लेकिन आर्नल्ड भाई साहब इसके अंदर लगे रहे और जो चीजें पहले इन्होंने बनाई थी उसको क्या करा, वापस इसका दोबारा उल्लेखन करा, इसको वापस रीडिफाइन करा कि देखो उस टाइम आपको समझ में नहीं आई थी, अब मैं सरल भाषा में इसको समझा रहा हूँ, समझना। तो आर्नल्ड भाई साहब ने क्या करा, इसको उन्नीस सौ चौपन के अंदर, 1954 के अंदर क्या करा, इसको वापस से बताया और वापस से क्या बताकर सिर्फ तीन बातें बताई कि जो चीजें तीन बातें कोई भी अगर कोई है एलिमेंट या कोई भी क्या है खनिज है, उसको क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, उसको क्या कर रहा है, समझ में आ रहा है कि ये चीजें वो कर सकता है, तो तो वो क्या आ जाएगा, इसके अंदर सत्रह की कैटेगरी में आ जाएगा या आवश्यक पोषक तत्वों की कैटेगरी में आ जाएगा। और अगर कोई इस चीजों को फॉलो नहीं करता है तो वो क्या हो जाएगा, पीछे ही रह जाएगा, उसको इस कैटेगरी में नहीं डाला जाएगा। कौन सी कैटेगरी, आवश्यकता, आवश्यक पोषक तत्वों की कैटेगरी, एसेंशियल न्यूट्रिएंट की कैटेगरी। समझ में आ रही है मेरे दोस्तों कि जो चीजें, ये तीन बातें जो यहाँ पर लिखी हुई है, एक, दो और तीन, जो पोषक तत्व या फिर जो तत्व इनको क्या करता है, फॉलो करता है, इनको इनका जो क्राइटेरिया है उसको कंप्लीट कर देता है, तब तो वो क्या आ जाता है, उसके अंदर आ जाता है और आवश्यक पोषक तत्वों की कैटेगरी में। अगर जो नहीं करेगा वो क्या रह जाएगा, पीछे रह जाएगा, उसको अपन इसमें कंसीडर नहीं करेंगे, उसको अंदर इसमें नहीं लिया जाएगा। तो जानते हैं ऐसी कौन सी तीन बातें हैं जिनको फॉलो करना जरूरी है एलिमेंट को आवश्यकता, आवश्यक पोषक तत्वों की कैटेगरी में आने के लिए, है ना। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी बातें हैं।
तो पौधा अपना जीवन चक्र आवश्यक पोषक तत्वों के बिना पूरा नहीं कर सकता। कहने का मतलब यदि किसी एक पोषक तत्व की कमी हो जाए इन सत्रह में से, किसमें से, इन सत्रह में से क्या हो जाए, एक भी पोषक तत्व की कमी हो जाए तो पौधा अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर सकता। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी कुछ पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, लेकिन फिर भी क्या होता है, पौधा अपना जीवन पूरा कर लेता है। तो वो क्या है, आवश्यक पोषक तत्व तो नहीं है, वो सेकेंडरी में आ सकता है कि मतलब उसकी आवश्यकता तो है लेकिन इतनी नहीं है कि मैं मेरी जीवन नहीं कर सकता। देखो मेरी बात सुनो, इसको कैसे समझेंगे कि मुझे मेरे जीवन जीने के लिए मेरे को अच्छा घर चाहिए और खाना चाहिए। अगर मेरे पास गाड़ी नहीं है तो क्या मैं मर जाऊंगा? नहीं, मुझे खाना जरूरी है, है ना, और रहने के लिए एक छत जरूरी है। और क्या मुझे मोबाइल की जरूरत है, है ना, तो मोबाइल के बिना आज की लाइफ चलाई जा सकती है, लेकिन अपन ने क्या लिख रखा है, मोबाइल को भी बहुत ज़्यादा सीरियस ले रखा है। अपन अगर अपने पास मोबाइल नहीं रहता तो अपन बहुत कुछ अपने जीवन में उलट पुलट करने लगता है कि मेरे पास फ़ोन नहीं है, मेरे से ये नहीं होगा, मेरे से वो नहीं होगा। तो ऐसी बात नहीं है साथियों, कुछ चीज़ें अच्छी होती है उनको अपनानी चाहिए और बुरी चीज़ों को छोड़ना जरूरी है। तो समझ गए ना मेरी बात को, रोटी मेरे लिए जरूरी है ताकि मेरे को क्या मिलेगी, ऊर्जा मिलेगी और मैं कार्य करता रहूंगा। फोन ना मिले तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये चीज हो गई। तो ऐसे पोषक तत्व जो पौधे को क्या कर रहे हैं, उनके जीवन चक्र में काम आ रहे हैं, अगर उनकी कमी हो जाती है तो जीवन चक्र ही क्या हो जाता है, कंप्लीट नहीं होता है, वो पौधा मर ही जाता है। तो इस कैटेगरी के अंदर वो आना चाहिए, पहली बात उसके अंदर ये फॉलो होनी चाहिए। सेकंड बात क्या फॉलो होनी चाहिए, किसी आवश्यक पोषक तत्व की कमी को पूर्ण वही पोषक तत्व कर सकता है, दूसरा पोषक तत्व उसकी मदद नहीं कर सकता। जैसे कि मेरी बात सुनो कि अगर मुझे खाने के लिए रोटी चाहिए, क्या चाहिए साथियों, खाने के लिए मुझे क्या चाहिए, रोटी चाहिए, और उसकी जगह मुझे फोन दे दें तो क्या मैं फोन खाकर जिंदा रहूंगा या फोन चलाकर जिंदा रह सकता हूं क्या? नहीं, मुझे ऊर्जा की जरूरत है, मुझे रोटी खानी है, पानी पीना है, तो पानी मेरे जीवन का एक अंग है। अपनी जो बॉडी है वो सेवेंटी परसेंट वाटर से बनी हुई है, पानी से बनी हुई अपनी बॉडी। तो मेरे बॉडी के अंदर जल की कमी हो जाती है तो मेरे को बीमारियां होने लग जाएगी। लेकिन अगर मुझे फोन नहीं मिलेगा तो मैं बीमारी में नहीं जाऊंगा, मैं कोई बीमार नहीं होऊंगा। ये बात समझ में आई? और तो मतलब इसको रोटी को फोन रिप्लेस नहीं कर सकता, है ना, समझ रहे हो। जल को भी क्या कर सकता है, पानी को भी क्या कर सकता है, फोन रिप्लेस नहीं कर सकता, है ना, उसकी जगह वो नहीं ले सकता। तो जिस पोषक तत्व की कमी है वही क्या करेगा, उसको पूरा करेगा, दूसरा पोषक तत्व उसे पूरा नहीं कर सकता। तो ये बात भी उसको क्या करनी है, उस एलिमेंट को क्या करनी है, उस तत्व को क्या करनी है, पूरी करनी है। तीसरी बात करें, पोषक तत्व पौधे की उपापचय क्रियाओं में बात करते हैं। जी मैंने आपको बता ही दिया कि देखो अपने अंदर भी क्या है, उपापचय क्रिया चलती है, अपन भी श्वसन क्रिया करते हैं, पाचन क्रिया करते हैं, है ना, ब्लड सर्कुलेशन चलता है, अपने रक्त परिसंचरण तंत्र चलता है। इन सभी को अंदर क्या है, कुछ ना कुछ कोई ना कोई क्या है आपके तत्व काम कर रहा है, इसीलिए तो अपन जब बीमार होते हैं तो अपन को टैबलेट्स देते हैं, तो टैबलेट्स में क्या होता है, सोल्ट होता है, वो तत्व ही तो अपने शरीर के अंदर जाकर क्या करते हैं, उस चीज को क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं। तो ऐसे ही क्या है, पौधे के अंदर भी ये जो पोषक तत्व है वो क्या करेंगे, उपापचयी क्रियाओं में क्या लेंगे, भाग लेंगे, जो उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है उसमें क्या लेंगे, भाग लेंगे। तो पहली बात कौन सी उसको फॉलो करनी है, कौन सा उसको क्या करना है, क्राइटेरिया कंप्लीट करना है, पूरा करना है, कौन सा करना है कि पहला तो वो क्या करेगा, अगर उसकी कमी होती है तो पौधा अपना जीवन चक्र नहीं कर पाएगा पूरा, और दूसरा अगर उसकी कमी होती है तो दूसरा पोषक तत्व क्या करेगा, उसकी कमी कंप्लीट नहीं कर पाएगा, उसी को स्वयं जाकर क्या करना पड़ेगा, उसको कंप्लीट करना पड़ेगा। मुझे रोटी की भूख है तो मैं रोटी से ही मिटाऊंगा, फोन चलाकर या फोन को खाकर मैं अपनी ये चीज कंप्लीट नहीं कर सकता। थर्ड जो बात है क्या है, पोषक तत्व उपापचयी क्रिया में भाग लेते हैं। अगर मैं खाना खाऊंगा मेरी ऊर्जा चलेगी, ऊर्जा चलेगी तो मैं दिन भर काम करूंगा, मेरा पाचन तंत्र ठीक रहेगा, मैं पानी पीऊंगा तो मेरा पाचन तंत्र ठीक रहेगा, मेरी बॉडी में पानी की कमी नहीं होगी, और भी मेरे खूब सारी जो चीज़ें हैं वो बॉडी के अंदर सही रहेगी। ज़्यादा पानी पीना भी हानिकारक है, लेकिन अप्रोप्रिएट अमाउंट में 3 से 4 लीटर पानी पीना आवश्यक है, है ना, ताकि अपने बॉडी के अंदर जो खून है वो साफ होता रहे, है ना, अपने को टाइम टू टाइम अपने को जो चीज़ें अपन को मिलनी चाहिए सारे शरीर में, है ना, वो क्या होती है अपन को उससे मिलती है। तो ये चीज़ें अपन को पानी से कंप्लीट करनी है। तो इसी प्रकार अगर मैं दिन भर फोन चलाऊं तो मेरे चश्मा लग जाएगा, है ना, या फिर मेरा सर दर्द करेगा, तो वो चीज़ हानिकारक है, लेकिन मेरे को पानी पीने के लिए दिया जाए अच्छा, और 3 से 4 लीटर पानी पीने दिया जा रहा है तो मेरी बॉडी अच्छे से काम करेगी। तो वो क्या कर रहा है, मेरी उपापचयी क्रियाओं में, मेरे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज में काम कर रहा है। तो जो पोषक तत्व है वो 3 कैटेगरी अगर पूरा करते हैं तो उसको किस कैटेगरी में डाल देते हैं अपन, आवश्यक पोषक तत्वों की कैटेगरी के अंदर अपन डाल देते हैं साथियों। तो ये बात हुई 17 पोषक तत्वों के बारे में। चलिए देखो अभी तक अपन ने क्या पढ़ा, अपन ने पढ़ा कि पोषक तत्व कैसे कहते हैं, किसे कहते हैं, ऐसे खनिज या तत्व जो क्या करते हैं, पौधे की जीवन चक्र में भाग लेते हैं और उपापचयी क्रियाओं में भाग लेते हैं, उन्हें अपन क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। और आवश्यक पोषक तत्व कितने होते हैं सर, 17 होते हैं। किस कितने होते हैं, 17 होते हैं। किसने बताया, आर्नोल्ड स्टाउट ने बताया। कब बताया, सर्वप्रथम बताया 1939 में। कैसे बताया कि इन्होंने क्या दी थी, एक अनिवार्यता की कसौटी दी थी, है ना, जो बाद में आगे चलकर किसने वापस दोबारा उल्लेख करा या रीडिफाइन करा, किसने करा, पुनः परिभाषित किसने करा, आर्नोल्ड ने करा। कब करा, 1954 के अंदर करा। और यही बात जो है फाइनल हो गई थी। और इन्होंने 3 बातें बताई कि जो चीजें, जो तत्व क्या करेगा, इन 3 बातों को क्या करेगा, इन 3 बातों का क्या करेगा, अनुसरण करेगा, इन 3 बातों को फॉलो करेगा, वही क्या हो जाएगा, पोषक तत्वों की कैटेगरी में आ जाएगा, अदरवाइज इसके अंदर नहीं आएगा। जो विद्यार्थी इंग्लिश मीडियम के लिए हैं उनके लिए और हिंदी मीडियम के लिए हैं, दोनों के लिए क्लासें चल रही है साथियों। और लगातार आपके लिए JET और CUET की तैयारी करा रहे हैं हम। बायोलॉजी की क्लास हो रही है आपके लिए, और आपके लिए जो क्या हो रही है, एनिमल हस्बेंड्री भी क्लास हो रही है। जल्दी ही हम हॉर्टिकल्चर और सॉइल केमिस्ट्री की क्लास लगाएंगे साथियों। तो जो विद्यार्थी चैनल पर नए हैं प्लीज सब्सक्राइब करो इस चैनल को, ताकि आपको बहुत अच्छा डाटा मिलेगा। आपको दो, दो जून को पेपर होने वाला है या इकतीस मई को CUET का पेपर होने वाला है, उसके लिए रामबाण क्लासेस साबित होने वाली है साथियों। तो चलिए आगे चलते हैं। ये बातें तीनों सीख ली, किसने दी थी? आर्नोल्ड स्टाउट ने दी थी, है ना। आवश्यकता, आवश्यकता की कसौटी। देखो पहला सवाल, सिंपल सा सवाल आएगा पहला, कि पौधे के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की संख्या कितनी होती है? सब कितनी होती है? सत्रह। एक सवाल। दूसरा सवाल क्या हो गया कि इसको बताया किसने? आर्नोल्ड स्टाउट ने बताया उन्नीस सौ उनचालीस ने। लेकिन कैसे बताया कि इन्होंने क्या दी थी? आवश्यकता की कसौटी। तो पौधों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता की कसौटी, criteria of essentiality for plant nutrient, किसने दिया था? आर्नोल्ड स्टाउट ने दिया था, उन्नीस सौ उनचालीस में दिया था। इसे रीडिफाइन किसने करा, इसे पुनः परिभाषित किसने करा, इसे दोबारा उल्लेख किसने करा? तो किसने करा साथियों? आर्नोल्ड ने करा। कब करा? उन्नीस सौ चौपन में। क्या बातें बताई? तीन बातें। कभी कभी क्या होता है, अपने CUET जैसे एग्जाम होते हैं या JET के अंदर क्या होते हैं, आपको वाक्य के रूप में क्या मिल जाते हैं, सेंटेंस वाले क्या मिल जाते हैं, प्रश्न मिल जाते हैं। वो प्रश्न किस प्रकार मिलते हैं, सुनना सीखना आगे बहुत काम आने वाली चीज है कि अगर लिख दे कि, कि पौधों के पोषक तत्वों के लिए निम्न तीन बातें या चार बातें, निम्न में से कौन सी बात सही नहीं है या कौन सी बात सही है, है ना, कि इन तीनों बातों को मैं वहां लिख दूं, एक बात वहां पर क्या लिख दूं, गलत लिख दूं। समझ में आई बात, है ना। जैसे कि देखो मैं आपको समझाता हूं कि मेरा प्रश्न है आपसे कि पौधों के आवश्यक पोषक तत्वों के बारे में निम्न में से कौन सी बात सही है। एक प्रश्न इस प्रकार है ना, which sentence is appropriate for plant nutrient। ये बात आ गई इंग्लिश मीडियम वालों के लिए होगी। अब मैंने वो जो तीन बातें लिख रखी है, ए यहां लिख देता हूं, बी यहां पर लिख देता हूं, सी यहां पर, वो ए बी सी में लिख दिया। डी यहां पर मैंने कोई नई बात लिख दी जो इसके अंदर अपने तीन बातों में नहीं, आवश्यकता की कसौटी में वो नहीं है, ठीक है। और मैंने पूछ लिया कि कौन सी बात सही है और आपका जो ऑप्शन बना दिया, ये तो देखो आपके सेंटेंस हो गए, है ना, और मैंने इधर ऑप्शन बना दिया एक, दो और तीन और चार। अब मैंने ये क्या करा, इसके अंदर से आपको दे दिया A B, B C, D और सी, या फिर मैं चौथा ऑप्शन देता हूं ए, बी और सी। तो ये तीन बातें सही हैं और डी वाली बात है जो गलत है। तो इसके अंदर आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। इस प्रकार के सेंटेंस वाले क्वेश्चन आते हैं। ये लेटेस्ट पैटर्न है, CUET के अंदर आता है साथियों। जो विद्यार्थी CUET की तैयारी कर रहे हैं, है ना, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टाइप का क्वेश्चन है। इस प्रकार के प्रश्न बनते हैं। है सरल सवाल, लेकिन इसको कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया है, कठिन बनाया गया है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, हर एक चीज को, हर एक लाइन को क्या करना है साथियों, दिमाग में रखना है। याद करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, है ना। फोन और रोटी का देखो अपन ने कॉम्बिनेशन बिठा लिया है, याद रख लेना कि सोनी सर ने मुझे क्या कहा था, ये बातें मुझे समझाई थी, तो इस तरीके से मैं क्या कर लूंगा, उसको याद कर लूंगा। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट, है ना। तो अब अपन ने क्या करा है, सत्रह पोषक तत्व देख लिए हैं। सत्रह पोषक तत्व क्यों हैं, वही क्यों हैं, दूसरे क्यों नहीं, वो भी बात अपन ने पता कर ली है। और किस वैज्ञानिक ने अपन को बताया ये भी अपन ने क्या कर लिया है, पता कर लिया है साथियों। अब अपन को क्या करना है, इनको क्या करना है, क्लासिफिकेशन में डालना है, इनको क्या करना है, वर्गीकृत करना है, क्योंकि अपने इस वर्गीकरण से अपने सवाल आने की संभावनाएं हैं और निश्चित रूप से अपन को क्या करना है, सवाल को गलत नहीं करना है, इसलिए ये भी अपन सीख लेते हैं इस टॉपिक के अंदर। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, पोषक तत्वों का वर्गीकरण करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। तो क्लासिफिकेशन अपने पास दो प्रकार से बांटा गया है, मुख्य रूप से किस दो भागों में बांटा गया है, है ना, फर्स्ट और अपन को क्या है सेकंड। इन दो भागों में अपन को क्या करा हुआ है, इसके अंदर बांटा हुआ है। आधारभूत संरचनात्मक खनिज, अखनिज या अखनिज पोषक तत्व। आधारभूत संरचनात्मक अखनिज पोषक तत्व मतलब कि बेसिक, जिसका क्या करते हैं, बेस क्रिएट करते हैं, या फिर संरचनात्मक जो क्या करते हैं, इसकी स्ट्रक्चर को क्या करते हैं, कंप्लीट करते हैं। अखनिज, खनिज और अखनिज के अंदर मेटल और नॉन मेटल के अंदर आप समझते होंगे, है ना, मिनरल और नॉन मिनरल में आप समझते होंगे, है ना। और खनिज पोषक तत्व जो क्या है, मिनरल है। तो दो प्रकार के अपने पास क्या है यहाँ पर कैटेगरी है, ये फर्स्ट कैटेगरी और सेकंड कैटेगरी, पहली कैटेगरी और दूसरी कैटेगरी, है ना। तो पहली कैटेगरी के अंदर अपन बात करते हैं तो आधारभूत संरचनात्मक या खनिज पोषक तत्व, अखनिज पोषक तत्व किन्हें कहा जाता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, सी एच और ओ। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या होते हैं साथियों, आपके तीन अखनिज पोषक तत्व संरचनात्मक। ये क्या करते हैं, पौधे की संरचना का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। जो भी चीज आप देखते हो, पत्तियां हैं, तना है, टहनियां हैं, फूल है, ये सारी की सारी क्या है, उसकी संरचनाएं हैं। तो संरचनाओं का निर्माण कौन करेगा, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन करेगा। आधारभूत, अब देखो आधार ये तो है, तना अगर खड़ा रहेगा तो ही तो पौधा खड़ा रहेगा, अगर तना झुक गया, तना का निर्माण ही नहीं हुआ तो वो पौधा बनेगा क्या, नहीं बनेगा। शाखाओं का निर्माण नहीं हुआ, ब्रांचेस की डेवलपमेंट नहीं हुई, तो वो क्या बनेगा, क्या पौधा, पौधा नहीं बनेगा साथियों, वो घास हो जाएगा, है ना।
तो आधारभूत है, बेसिक है, मतलब उसका क्या कर रहा है, बेस का स्ट्रक्चर का क्या कर रहा है, निर्माण कर रहा है, उसके बिना ये चीजें पॉसिबल आगे नहीं है। तो अगर बात करते हैं कि सर ये पौधा इनको लेता कहां से, आप तो जाकर उसको कार्बन दे नहीं रहे, हाइड्रोजन भी नहीं दे रहे, ऑक्सीजन भी नहीं दे रहे, क्या आप दे रहे हो क्या, है ना, हाथों से दे रहे हो क्या, थाली में परोस के परात के अंदर आटा गूंदते हैं, जैसे पहले आटा लगाया फिर रोटी सेकी फिर उसको परोस के दे दिया, गलत तू हाइड्रोजन खा ले कार्बन खा ले, नहीं सर, है ना। तो इनको कहां से ग्रहण करा जाता है, जल और वायु से ग्रहण करा जाता है। किस किस को, हाइड्रोजन को, कार्बन को और ऑक्सीजन को, है ना। कहां से, जल और किससे, वायु से। तो जल से क्या मिलता है, H2O, जल का सूत्र क्या है, H2O, तो हाइड्रोजन भी मिल रहा है और ऑक्सीजन भी मिल रहा है। CO2, वायु से क्या मिल रही है, CO2 मिल रही है, तो CO2 के अंदर C भी है, कार्बन भी और ऑक्सीजन भी है। वायु से अपन को ऑक्सीजन भी मिलती है, है ना, तो अपन को यहाँ पर ऑक्सीजन भी मिल गई। तो साथियों बात करते हैं, देखो ये चीजें होती है। अब ये पौधे का कितना परसेंट भाग, जैसे मान लो हंड्रेड परसेंट का कोई पौधा, एक पूरा परसेंट कितना है, हंड्रेड एक पूरा पौधा है, उसके अंदर में कार्बन, हाइड्रोजन और जो है ऑक्सीजन है उसका कितना भाग होता है, तो 96% जो भाग है वो कवर कौन करता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन करता है। कैसे करता है कि पौधे में 45% भाग क्या होता है आपके, क्या होता है, कार्बन होता है, 6% क्या होती है, हाइड्रोजन होता है, और 45% क्या होती है आपको ऑक्सीजन होती है। साथियों ये चीज आपको करनी है, याद रखनी है। और इसे सर समझाओ तो सर हमको समझ में नहीं आया, तो देखो सर समझाने के लिए भी अपन एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। अगर मैं क्या लूं साथियों, एक क्या लूं, पेड़ का क्या लूं, गट्ठा लूं, पूरा का पूरा तना काट कर लाऊं। अब इसको मैं क्या करूं, धूप में सुखा रहा हूं। क्या कर रहा हूं सर, ये देखो एक क्या है, पेड़ का तना है, बड़े से पेड़ का तना है, मोटा सा, इसका जो वेट है वो क्या है, थाउजेंड के जी है, एक हजार किलो का क्या है ये लकड़ी का टुकड़ा है, तने का है। पेड़ काटना गलत बात है, लेकिन आपके लिए ये चीजें कर सकते हैं। तो ये पेड़ का तना है, इसको अगर मैं क्या करूं, धूप में सुखा रहा हूं, तो इसके अंदर से क्या होगा, नमी की क्या हो जाएगी, लकड़ी जो गीली है पेड़ से काट के लाऊंगा, नमी निकलेगी, नमी इसमें से जब धूप में सुखाऊंगा तो क्या हो जाएगा, वो उड़ जाएगी। क्या हो जाएगी, उड़ जाएगी। तो इसका जो वजन है वो कहाँ पर आ जाएगा, एट हंड्रेड के जी पर आ जाएगा, क्योंकि पानी इसके अंदर से उड़ गया। तो देखो पानी उड़ गया तो इसके अंदर से क्या बचा, क्या निकल गया, एच टू ओ के रूप में क्या निकल गया, सारा का सारा क्या निकल गया, एच निकल गया। समझ में आई बात। अब मैं क्या करता हूं, इसमें दो चीजें बची है, फिर, फिर क्या बची है, कार्बन और ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन को क्या करना है, मुझे खत्म करना है, तो ऑक्सीजन को जिसमें भी खत्म करना है तो मैं क्या कर देता हूं, इसको क्या कर देता हूं, जला देता हूं। क्या कर देता हूं, जला देता हूं। तो जब भी आपको पता है ऑक्सीजन को खत्म करने के लिए अपन क्या कर देते हैं, उसको जला देते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या होती है, आग लगती है, तो ऑक्सीजन को इसमें से निकालनी है तो इसको आग लगा देते हैं, तो आगे क्या हो जाएगा, सारा का सारा ऑक्सीजन इसमें से क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। तो इसके अंदर से क्या निकाल दूंगा मैं, इसको जलाने के बाद ऑक्सीजन भी बाहर निकाल दूंगा। पीछे क्या बचेगा सर, पीछे तो बचेगी राख। क्या बचेगी, राख, है ना साथियों। तो वो राख क्या है, कार्बन है। क्या है, राख क्या है, कार्बन है। तो देख रहे हो ना इसके अंदर मेन मेन से पॉइंट क्या है कि इसके अंदर क्या है, देखो हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है और क्या है, कार्बन है। ये पौधे का 96% भाग क्या करते हैं, कवर करते हैं साथियों। ये है ना, समझ में आ गया। और दूसरी कैटेगरी की बात करते हैं, इसमें कौन सा है, खनिज पोषक तत्व, जिसे अपन मिनरल एलिमेंट कहते हैं। मिनरल एलिमेंट है जो कहां से अपन पौधा प्राप्त करता है, मृदा से प्राप्त करता है, सोइल से क्या करता है, उनको ऑब्जर्व करता है, है ना। वो कौन कौन से हैं, उनको कितनी कैटेगरी में बांटता है, तो देखो साथियों, जो मृदा से प्राप्त होने वाले हैं या फिर खनिज पोषक तत्व हैं, उनको किस कैटेगरी में बांटा गया है। यहां पर देखो एक सवाल आता है कि ऑप्शन दे देते हैं चार और पूछ लेते हैं इनमें से कौन सा पोषक तत्व जल और वायु द्वारा प्राप्त होता है। तो यहाँ पर इनमें से कोई ऑप्शन देकर एक सी दे दे, एक एच दे दे या ओ दे दे, और आपको पूछ ले कि इनमें से जल और वायु से प्राप्त होने वाला कौन सा है, तो इनमें से जो भी होगा तीनों में से, तो वो वहां पर क्या होगा, सही उत्तर होगा। पूछ ले इधर कि मृदा से निम्न में से कौन सा प्राप्त होता है, एक ऑप्शन इनमें से दे दे, तीन ये लिख दे, तो इनमें से जो ऑप्शन होगा वो चौथा क्या हो जाएगा, तीसरा जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा कि मृदा से तो सर ये मिलते हैं, है ना, और इनके क्या होते हैं तीन। तो इनकी एक चीज याद रखना, ये तो कितने होते हैं तीन, और ये कितने होते हैं चौदह होते हैं, है ना। जो खनिज पोषक तत्व हैं मृदा से प्राप्त होने वाले जो पोषक तत्व, वो इनकी संख्या कितनी है, चौदह है, और इनकी कितनी है, तीन है साथियों। ये चीज क्या करना है अपन को याद रखना है। तो इन चौदह को भी क्या करा है, आगे कैटेगरी में बांटा गया है, वृहद पोषक तत्व और सूक्ष्म पोषक तत्व, है ना सर। कौन कौन से हैं वृहद पोषक तत्व, जिन्हें अपन मैक्रो प्लांट न्यूट्रिएंट कह सकते हैं, और इनको सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं, और इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट कहते हैं। सर इनको मैक्रो और माइक्रो, वृहद और सूक्ष्म क्यों कहते हैं, वो भी यहाँ पर क्या जान लेते हैं, इसी स्लाइड में जान लेते हैं कि इनकी आवश्यकता पौधों को क्या होती है, एक पीपीएम से क्या होती है, ज्यादा होती है। सर पीपीएम क्या है, parts per million, parts per million क्या है, पार्ट्स पर मिलियन है साथियों। पीपीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, पार्ट्स पर मिलियन। एक पीपीएम से अगर क्या है पौधों को आवश्यक ज्यादा, आवश्यकता ज्यादा है, है ना। जैसे कि देखो मैं रोटी चार खाता हूं लेकिन दो चम्मच ही सब्जी लेता हूं, रोटी चार खा रहा हूं, सब्जी दो चम्मच ही ले रहा हूं, तो आवश्यकता किसकी ज्यादा है, मुझे रोटी की ज्यादा है, गेहूं के आटे की ज्यादा है, तो मेरे लिए मात्रा किसकी ज्यादा हो गई, गेहूं के आटे की ज्यादा रिक्वायरमेंट हो गई, रोटी की ज्यादा हो गई। आलू की एक सब्जी बना सकता, एक आलू होगा सब्जी बन जाएगी, है ना, लेकिन मेरे को आटा बहुत सारे किलो गेहूं का, है ना, गेहूं को पिसवाऊंगा तब क्या बनेगा, मेरे लिए आटा बनेगा। तो उसी प्रकार एक पीपीएम से जिन पोषक तत्वों की क्या होती है आवश्यकता साथियों ज्यादा होती है, उन्हें अपन किस कैटेगरी में डालते हैं, वृहद पोषक तत्वों की कैटेगरी में डालते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट की कैटेगरी में डालते हैं। और जिनकी आवश्यकता मुझे क्या होती है, एक पीपीएम से क्या होती है, कम होती है साथियों, उनको किस कैटेगरी में डाला जाता है, सूक्ष्म पोषक तत्वों की कैटेगरी में डाला जाता है, है ना। हमेशा याद रखना, जो चीजें अपने जीवन में आवश्यक हैं उन्हें क्या करना है, ज्यादा करना है, और जिनको क्या है कम आवश्यकता है उनको क्या करना है, कम करना है। एक जीवन को सुधारने के लिए एक बात मेरी गांठ बांध लो, पहले ही वीडियो में बता देता हूं सफलता का सूत्र, है ना। मेरे जीवन का सफलता का सूत्र बता देता हूं कि मैं इतनी आगे कैसे बढ़ा या इस पोजीशन पे कैसे आया, मैंने अपनी एक किताब के एक कॉपी ली और कॉपी के अंदर एक सीधी सीधी लाइन खींच दी कि मुझे क्या जरूरी है और क्या नहीं, दोनों बातों को लिख दिया और इनमें मैंने क्या कर दिया, कैटेगराइज कर दिया कि जो जो चीज़ें मेरे लिए ज़रूरी है, मेरे लिए मेरा परिवार ज़रूरी है, मेरे लिए मेरे सपने ज़रूरी है, मेरे लिए मुझे क्या चीज़ ज़रूरी है, उनको मैं लिख चुका हूँ, और जो चीज़ें मेरे लिए ज़रूरी नहीं है मैं उनको अलग से लिख चुका हूँ, है ना। तो वो मैं चीज़ें नहीं करता, जो चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी हैं उन चीज़ों को मैं करता हूँ और इसी प्रकार जीवन में आगे बढ़ता हूँ, हंसते खेलते आगे बढ़ता हूँ, ताकि मुझे जीवन में परेशानियों का सामना ना करना पड़े। तो देखो अपन ने इस कैटेगरी में मान दिया जिनकी आवश्यकता एक पीपीएम से ज्यादा है तो वो वृहद हो गए, ज्यादा आवश्यक हो गए, और सूक्ष्म हो गए मतलब जिनकी क्या है कम आवश्यकता है, वो उनको किस में डाल दिया अपन ने, सूक्ष्म के अंदर डाल दिया, क्योंकि इनकी आवश्यकता क्या होती है वन पीपीएम से कम होती है। चलिए बात करते हैं, इनको भी क्या करा है अपन ने, दो भागों में बांटा है, प्राथमिक प्राइमरी, और इनको भी अपन ने दूसरा नाम है सेकेंडरी, है ना। तो प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राथमिक और द्वितीयक। प्राथमिक में कौन कौन से आते हैं सर, एन पी के। एन क्या है, नाइट्रोजन है, पी क्या है, फास्फोरस है, और के क्या है, पोटास है। कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। सर एन पी के याद हो जाता है, कैल्शियम भी याद, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर भी मुझे क्या हो गया, याद हो गया। सेकेंडरी द्वितीयक पोषक तत्व, मतलब पहले मुझे क्या चाहिए, नाइट्रोजन फास्फोरस और पोटास चाहिए, बाद में मुझे क्या चाहिए, कैल्शियम मैग्नीशियम और क्या चाहिए, सल्फर मुझे उसके अंदर चाहिए पौधे की वृद्धि कराने के लिए, जीवन चक्रों को आगे चलाने के लिए। बाद में बात करते हैं सर सूक्ष्म पोषक तत्व, इनकी कितनी संख्या है, आठ है। इन ये कितने होते हैं, तीन होते हैं, और ये कितने होते हैं, तीन होते हैं। और वृहद पोषक तत्वों की संख्या कितनी है, छह। तो देखो आधारभूत संरचनात्मक, और मैं बात करूं अखनिज पोषक तत्वों की संख्या कितनी है, तीन, खनिज पोषक तत्वों की संख्या कितनी है, चौदह है, और वृहद पोषक तत्वों की संख्या कितनी है, छह है। लेकिन कैसे बताएंगे सर, एक पीपीएम से उनकी क्या होती है आवश्यकता ज्यादा होती है। सूक्ष्म पोषक तत्वों की संख्या कितनी है साहब, आठ है। कितनी है सर, आठ है, लेकिन उनकी आवश्यकता कितनी है, वन पीपीएम से कम है, इसलिए उन्होंने किस कैटेगरी में डाल दिया, सूक्ष्म पोषक तत्वों की माइक्रो न्यूट्रिएंट की कैटेगरी में अपन ने डाल दिया। आगे बात करते हैं तो प्राथमिक पोषक तत्व कौन कौन से, एन पी के याद हो जाएंगे, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर, ये भी सर क्या हो गए, द्वितीयक पोषक तत्व भी क्या हो गए, याद हो गए, है ना। अब बात करते हैं सूक्ष्म पोषक तत्वों की, इनकी संख्या कितनी है सर, आठ है। सर आठ एक साथ कैसे याद करेंगे, अरे बहुत ही सिंपल है, क्या है, बहुत ही सिंपल है, अभी याद हो जाएंगे। तो देखो कौन कौन से इसके अंदर, बोरोन है, आयरन है, मैग्नीज है, कॉपर है, मैग्नीशियम है यहाँ पर एम जी, और यहाँ पर क्या है, मैग्नीज है, याद रखना। कॉपर है, जिंक है, है ना, जेडन है ये ना, मोलिब्डेनम है, क्लोरीन है और निकल है। ये चीजें क्या करनी है आपको याद करनी है, कैसे करनी है अभी बता देता हूं। देखो इसकी एक ट्रिक है, बे व्हाट्सएप चलाते हो ना, बहुत ज्यादा चलाते हो, या इंस्टाग्राम बहुत ज्यादा चलाते हो, तो आप व्हाट्सएप भाषा लिखते हो, तो बी, बी को कैसे याद करेंगे, बे, और एफ ई को फी, बे फी, एम एन को क्या लिख सकते हो, मन, सी यू को क्या लिख सकते हो, कु, जेड एन को क्या लिख सकते हो, जन, एम ओ को क्या लिख सकते हो, मो, सीएल को क्या लिखोगे सर? कल, और एन ई को क्या लिखोगे? नी। तो ये आठ पोषक तत्व इस ट्रिक से याद हो जाएंगे, बे फी मन कु जन कल मोनी। देखो मैं आपको लिखकर बता देता हूं, फटाक से याद हो जाएगा। बे फी मन कु जन कल मो, है ना, कल मो और नी। तो बोरॉन, फी का मतलब क्या हो गया? फी मन कु जन कल, मो को क्या लिखूंगा मैं? मो और नी। तो ये क्या हो गए अपन को याद हो गए साहब, है ना। ये क्या हो गए अपन को याद हो गए सर। आठ के आठ पोषक तत्व तो याद हो गए मुझे, सत्रह पोषक तत्वों के नाम याद हो गए, सी एच और O, N P K, C M G S और boron, iron, manganese, copper, zinc, chlorine, molybdenum और निकल। सारे सारे के सारे सत्रह के सत्रह पोषक तत्व तो याद हो गए, शाबाश। तो चलते हैं आगे, है ना, क्या करते हैं आगे अगली स्लाइड को लेते हैं ताकि अपन को इस टॉपिक को और जानना है, इसके अंदर किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, है ना। तो देखो इसके अंदर देखो मैं आपको जो स्लाइड पढ़ा रहा था उसी के अंदर चलते हैं वापस कि इस प्रकार के कौन से कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। डायरेक्ट पूछ लेते हैं निम्न में से प्राथमिक पोषक तत्व कौन सा है, तो प्राथमिक पोषक तत्व सर मुझे याद है सर एनपीके है। एनपीके में जो भी ऑप्शन होगा मैं क्या कर दूंगा, सेलेक्ट कर दूंगा, मेरा आंसर क्या हो जाएगा सही। सर द्वितीयक पोषक तत्वों के बारे में पूछ ले कि द्वितीयक पोषक तत्व कौन से हैं, तो कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर है, तो मैं फटाक से क्या कर लूंगा वो भी याद कर लूंगा, है ना। सूक्ष्म पोषक तत्वों की सर आपने टिक बता दी, बे फी वन कूजन कलमोनी, तो इसमें से जो भी होगा, इसमें से जो भी पूछेगा मैं उसको बता दूंगा, तो ये भी क्या हो गया मेरा सही आंसर हो गया, है ना। तो बहुत ही बढ़िया मजेदार है। अब बात करते हैं पोषक तत्व। तो ये देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है यहाँ पर कि पोषक तत्व जितने भी हैं, जितने भी आपके क्या है खनिज पोषक तत्व हैं, उनको पौधा क्या करता है आयनिक रूप में, आयनिक फॉर्म में क्या करता है, ऑब्जर्व करता है या फिर उसे सॉरी ग्रहण करता है। तो सर आयनिक रूप क्या होता है, अब देखो आयनिक रूप भी अपन समझ लेंगे, है ना, इससे सवाल आने की संभावना है। तो कौन सा पौधा माइनस में, कौन सा पोषक तत्व तो माइनस के रूप में ग्रहण करा जाता है, कौन सा प्लस के रूप में, तो ये चीजें अपन को क्या करनी है जाननी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट है आपके सामने विद्यार्थियों, क्लास को पूरा देखना है, छोड़ना नहीं है। और बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में, पौधे मुख्य रूप से पोषक तत्वों को आयनिक, है ना, कौन से आयनिक रूप में, आयनिक फॉर्म में क्या करते हैं सर, इसको ग्रहण करते हैं। ये चीजें अपन को क्या करनी है, मैंडेटरी क्या करनी है, ध्यान में रखनी है साथियों। तो कैसे ग्रहण करते हैं, तो देखो अगर मैंने ये बताया था कि सी को ग्रहण करना है, कार्बन को ग्रहण करना है, तो क्या काम आएगा, CO2 काम आएगा। H कहाँ से मिलेगा, H प्लस के रूप में मिल सकता है और H2O के रूप में, जल के रूप में मिल सकता है। O कहाँ कहाँ से मिलेगा, तो ऑक्सीजन CO2 के साथ में मिल सकती है और H2O के साथ में मिल सकती है, और O2 के डायरेक्ट ऑक्सीजन भी ग्रहण कर सकता है। लेकिन बात आती है खनिज पोषक तत्वों की, N। सर N को किस किस रूप में पौधा ग्रहण करता है, तो NO3- इसका एक आयनिक रूप है जिसे अपन नाइट्रेट के नाम से जानते हैं। ये क्या है सर, नाइट्रेट है।
और ये क्या है सर, अमोनिया है या फिर अमोनियम है, है ना। तो NH4 या फिर NO3 माइनस के रूप में क्या करता है पौधा, इसको क्या करता है, ग्रहण करता है। और बात करते हैं फास्फोरस किस रूप में ग्रहण करा जाता है, H2PO4 माइनस के रूप में क्या करा जाता है साथियों, ग्रहण करा जाता है। K, K प्लस के रूप में ग्रहण करा जाता है। Ca, Ca प्लस टू के रूप में ग्रहण करा जाता है। Mg, मैग्नीशियम, Mg प्लस टू के रूप में ग्रहण करा जाता है। S, SO4 माइनस के रूप में, B, H three B O four, sorry, H two B O four minus के रूप में क्या कर सकते हैं, इसको ग्रहण कर सकते हैं। एक एच यहाँ से हटा देंगे तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा, माइनस चार्ज आ जाएगा, तो इसके रूप में क्या करता है पौधा, इसको ग्रहण करता है। बोरोन को H two B O three minus के रूप में ग्रहण करा जाता है और फास्फोरस को H two P O four minus के रूप में ग्रहण करा जाता है। ये दोनों बहुत बार पूछे जा सकते हैं कि किस रूप में बोरोन को ग्रहण कर सकते हैं, किस रूप में पौधा फास्फोरस को क्या करता है, ग्रहण करता है। बात करते हैं आयरन की, Fe की बात करते हैं तो Fe प्लस टू प्लस के रूप में, Mn, Mn plus two, Cu copper, copper को प्लस टू में, जिंक, जिंक को ग्रहण करता है Zn प्लस टू के रूप में, मोलिब्डेनम को MOO, मतलब MO तो क्या है मोलिब्डेनम है, ये क्या है ऑक्सीजन है, MOO4 माइनस है ना, माइनस भी क्या है टू है, तो मोलिब्डेनम को इस रूप में ग्रहण किया जाता है। सर क्लोरीन को किस रूप में करेगा, तो क्लोरीन को Cl माइनस के रूप में क्या करेगा पौधा अपने ऑब्जर्व करेगा, ग्रहण करेगा, है ना, जड़ों के द्वारा क्या करता है जल के साथ मिक्स करके क्या कर लेता है, इसको ग्रहण कर लेता है। निकल, निकल को क्या करता है Ni प्लस टू के रूप में क्या करता है, ग्रहण करता है। बहुत ही शानदार आपके लिए क्या है चार्ट है और इस चार्ट में से प्रश्न आने हैं और आगे भी आने, आने वालों की संभावना है। तो क्या करें, इसको एक स्क्रीनशॉट ले लें, बहुत ही आपके काम आने वाला है। याद रखना पौधे किस रूप में पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं, आयनिक फॉर्म में, आयनिक रूप में क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं साथियों। और मैंने आपके सामने सारे के सारे आयनिक रूप लेकर आ गया हूं, सत्रह के सत्रह के, किसको कौन सा पौधा किस रूप में ग्रहण कर रहा है, है ना। और ये याद रखना नाइट्रोजन एकमात्र ऐसा पोषक तत्व है जिसको क्या है धनायन और ऋणायन दोनों के रूप में ग्रहण किया जा रहा है, नेगेटिव और पॉजिटिव, कैटायन और एनायन के रूप में ग्रहण किया जा सकता है, नाइट्रेट और नाइट्रोजन है ना, अमोनिया के रूप में ग्रहण करते हैं, है ना। तो यहीं से देखो एक सवाल और निकल कर आता है, सर ज्यादा कौन सा ग्रहण करा जाता है? तो मुख्य रूप से देखो अभी आपके ट्वेल्थ एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का जो पेपर हुआ था, है ना, अठारह तारीख को, वहीं पर एक सवाल पूछा गया था कि पौधे नाइट्रोजन को मुख्यतः किस रूप में ग्रहण करते हैं, है ना, mostly nitrogen is absorbed by plant in which form, है ना। तो नाइट्रेट के रूप में वहां पर NO3 माइनस के रूप में क्या है ग्रहण करा जाता है, और आपका जो ऑप्शन था साथियों उसके अंदर माइनस नहीं था, है ना, तो भी क्या होगा NO3 ही वहां पर क्या होगा आंसर होगा। और अमोनिया के रूप में भी करता है, लेकिन अमोनिया के रूप में सिर्फ क्या करता है आपके धान, है ना, जो चावल है, पैडी है, है ना, वो क्या करती है इसको ग्रहण करती है, है ना। आगे की क्लासों में पैडी NO4 NH4 प्लस में ही क्यों लेता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो बनिए रहे, बने रहना अपने इस चैनल के साथ, इसी क्लास के साथ। बात करते हैं आगे मुख्य पोषक तत्वों को आयनिक रूप में ग्रहण करता है। पौधे मुख्यतः पोषक तत्वों को धनायन रूप में ग्रहण करते हैं। तो सत्रह में से मोस्टली क्या है, पॉजिटिव वाले हैं, है ना। तो पॉजिटिव को क्या करेगा, वो ग्रहण करना है। हमेशा क्या है, सकारात्मक विचारों को, सकारात्मक भावनाओं को और सकारात्मक बातों को, है ना, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पॉजिटिव चीजों को क्या करना है, ऑब्जर्व करना है, ग्रहण करना है अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए। और नेगेटिव को क्या करना है, कम करना है। देखो नेगेटिव में कितने आ रहे हैं, एक दो तीन और चार ही आ रहे हैं, है ना, और पांच ही आ रहे हैं। बाकी देखो एक दो तीन चार पांच छह सात। तो पौधा भी अपन को क्या है, एग्जाम्पल सेट कर रहा है कि ज्यादा क्या करना है, पॉजिटिव चीजों को अंदर लेना है, नेगेटिव चीजों को क्या करना है, कम करना है। देखो पौधा भी अपने को क्या है, एक मैसेज दे रहा है यहाँ से, समझ में आई बात, है ना। तो हर चीज से अपने को कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिल रहा है और हर चीज को याद करने का यूनिक तरीका होता है। तो इस तरीके से अपन को क्या करना है, याद रखना है। किस बात को याद रखने के लिए मैं क्या करूंगा सर, इनको काउंट करके रखूंगा और मेरे जीवन में भी मुझे क्या करना है, पॉजिटिव चीजों को क्या करना है, ज्यादा क्या करना है, ग्रहण करना है। तो इस तरीके से मैं ये चीजें भी याद कर लूंगा, है ना। बात करते हैं एक ऐसा पोषक तत्व जो धनायन और ऋणायन दोनों के रूप में ग्रहण करा जाता है, कौन है सर, वो नाइट्रोजन। अकेला ऐसा पोषक तत्व है जो पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है, सकारात्मक भी है और नकारात्मक भी है, है ना, धनायन भी है और ऋणायन भी है। कौन सा है, नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन को एक तो फॉर्म है इसका कौन सा, एन ओ थ्री माइनस, अभी मैं बता चुका हूं। इसको क्या कहते हैं सर, नाइट्रेट कहते हैं। क्या कहते हैं सर, नाइट्रेट कहते हैं। और इसको क्या कहते हैं सर, अमोनिया या फिर अमोनियम, है ना, अमोनियम आयन NH4+। तो बात आपके सामने पता चल गया धनायन के रूप में कौन कौन सा है, पोटास है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, Fe plus two है, Mn plus two है, Cu plus two और Zn plus two. इसको क्या करता है पौधे, इन सभी को क्या करता है, धनायन के रूप में ग्रहण करता है। ऋणायन के रूप में एनायन के रूप में, है ना। एनायन की बात करें, ये क्या है, कैटायन है, है ना। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे के लिए भी बहुत अच्छा है ये टॉपिक, है ना। मैं दोनों लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूँ आपको। H two P O four minus, S O four minus two, H two B O three minus और M O four minus two और सी एल माइनस। तो ये पोषक तत्व हैं पांच, इनको क्या करता है पौधा नेगेटिव फॉर्म में करता है। इनके चार्ज भी ऊपर लिख दिए है। ये क्या है, फॉस्फोरस है, ये क्या है, सल्फर है, ये क्या है सर, बोरोन है, ये क्या है, मोलिब्डेनम है, है ना। मोलिब्डेनम होता है, मोलिब्डेनम नहीं होता, मोलिब्डेनम होता है। और ये क्या है सर, क्लोरीन है। बाकी सब आप समझ चुके हो। तो चलिए बात करते हैं आगे, है ना। तो आज की क्लास में बस इतना ही, है ना। ज्यादा आपके क्या हो जाएगा, हेक्टिक हो जाएगा, धीरे धीरे क्या हो जाएगी, क्लासें बढ़ जाएगी, तो आपको सारा का सारा टॉपिक है जो ऑनलाइन इसी डिजिटल प्लेटफॉर्म में क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो इसी प्रकार की क्लासें लेनी है सर, इसी प्रकार मुझे तैयारी करनी है, है ना। आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, मुझे आपकी क्लास ज्वाइन कर रही है, तो Apex Agri Classes आपके लिए लेकर आया है JET और CUET के लिए क्या लेकर आया है, क्रैश कोर्स लेकर आया है। क्रैश कोर्स कब स्टार्ट हो रहा है सर? 29 मार्च को, 29 मार्च 2024 को सर 28 को पेपर खत्म हो रहे हैं और मैं अगले दिन से क्या करूंगा, तैयारी करना शुरू कर दूंगा। तो इसीलिए आपको हमारे साथ जुड़ना है और हमारे रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं, है ना। क्या हो चुके हैं? हमारे रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं। आपको अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है तो 9509092555 पे क्या करना है, कॉल करना है और अपना रजिस्ट्रेशन क्या करना है, करा देना है कि सर इसी प्रकार की मेरे को बहुत शानदार क्लासें लेनी है और सिलेक्शन लेना है तो मैं Apex Agri Classes के साथ जुड़ना चाहता हूं, तो मेरा रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, है ना। तो JET और CUET जो एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए जो क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाले हैं वो कब से होने वाले हैं साथियों? 29 मार्च से होने वाले हैं। हमारा संस्थान Kuri Bhagtasni Jodhpur के अंदर स्थित, स्थित है और जो विद्यार्थी टेंथ के बाद एग्रीकल्चर में आगे जाना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी सौगात लेकर आया है एपेक्स परिवार। इलेवेंथ और ट्वेल्थ एग्रीकल्चर का फाउंडेशन भी है जो स्टार्ट कर रहे हैं। और जो विद्यार्थी लॉन्ग ईयर बैचेस के भी लिए बारे में सोच रहे हैं तो उनके लिए long year batches, target batches भी अवेलेबल है और दोनों माध्यम में है, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में है, है ना साथियों। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।